हेलो दोस्तों, मेरे GORAKHPURIRASOI चैनल में आज एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हम लोगों को हमेशा अपने breakfast के लिए एक ऐसी रेसिपी की तलाश रहती है जो रिच इन फ्लेवर हो, लेस ऑयल हो, इजी टू मेक हो और प्रोटीन रिच हो। तो ये सारी खूबियाँ हम लोग अपने breakfast में हमेशा चाहते हैं कि रहे। तो यहाँ पे मैं Oats की दो रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने Oats का पैकेट कट किया है और इसमें ये सैसे निकला है और Oats को रख देते हैं हम लोग साइड में। ये सैसे का पैकेट हम लोग कट करके देखते हैं कि इसमें कौन-कौन से फ्लेवर हैं। इसमें चार सैसे मुझे दिखाई दे रहा है, जिसमें तीन जो हैं वो होम स्टाइल टेस्ट मेकर हैं और एक है टोमेटो टैंगी फ्लेवर, जिसमें टोमेटो का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा बनाने पर। तो सबसे पहले हम लोग टोमेटो टैंगी फ्लेवर बनाते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई रख ली है और कढ़ाई को गर्म कर लिया है। इसमें मैं तीन चम्मच रिफाइंड ऑयल डाल रही हूँ। आप चाहें तो ऑलिव ऑयल या देसी घी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जब ये ऑयल गर्म हो जाए तो इसमें हम लोग ऐड करेंगे एक चम्मच जीरा। दोस्तों, Oats की रेसिपी जो होती है वो कई तरह से बनाई जाती है, जिसमें आप इडली बना सकते हैं, Oats से कटलेट बना सकते हैं, पैनकेक बना सकते हैं, poha, उपमा, काफ़ी चीज़ें हम लोग इस तरह से अपने breakfast में शामिल कर सकते हैं। तो ये जीरा लाइट ब्राउन हो गया है। अब, अब हम लोग ऐड करेंगे इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्च, जो मैंने एक चम्मच लिया है। साथ ही लिया है अदरक लहसुन का पेस्ट एक चम्मच। इसे भी हम लोग लाइट ब्राउन करेंगे।
फिर यहाँ पे मैंने कुछ वेजिटेबल कट करके रखा है पहले से ही, जिसमें एक बड़ा प्याज बारीक कटा हुआ, गाजर, स्वीट कॉर्न, हरा मटर, लाल शिमला मिर्च, पीली शिमला मिर्च और हरी शिमला मिर्च। यहाँ पे मैंने एक एक शिमला मिर्च सब ली है। अब हम लोग प्याज ऐड कर देंगे, जिसे मैंने बहुत ही बारीक कट किया था, और इसे भी हम लोग गोल्डन ब्राउन करेंगे। ये बहुत ही इंस्टेंट रेसिपी होती है। और फिर हम लोग धीरे धीरे इसमें सारी वेजिटेबल ऐड करते जाएंगे। यहाँ पे मैंने हरा शिमला मिर्च डाल दिया है, पीला शिमला मिर्च डाल दिया है, लाल शिमला मिर्च, स्वीट कॉर्न। वेजिटेबल की मात्रा आप जो है अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने हरा मटर भी ऐड कर दिया है और जो बारीक गाजर कट किया था उसको भी डाल दिया है। अब इसे हम लोग मिक्स करेंगे अच्छे से। इसे बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, नहीं तो इसका जो ये ओरिजिनल कलर है ये ख़त्म हो जाएगा वेजिटेबल का। तो इसको बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, बस सॉफ्ट होने तक का हम लोगों को वेट करना है। दोस्तों, अगर आप अपने breakfast में Oats ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करते हैं तो आपका weight loss ज़रूर होगा और आप अपने weight loss के उसमें ये आप ज़रूर शामिल करें डाइट में, और तरह तरह का इससे आप रेसिपी बना सकते हैं और आपका weight loss ज़रूर होगा। ये काफ़ी हेल्पफुल रहता है क्योंकि इसमें कार्ब भी बहुत कम रहता है, प्रोटीन रिच रहता है, जिससे पेट काफ़ी देर तक भरा भरा हम लोगों को महसूस होता है। और ये सारी सब्जियां हम लोगों की अब सॉफ्ट हो गई हैं अच्छे से। इसे मैं बराबर चला रही हूँ ताकि इसके तली में ना ये चिपक जाए, जल ना जाए, इसलिए इसको बराबर मैं चला रही हूँ। इसका कलर थोड़ा थोड़ा सा चेंज होने लगा है अब।
इसको एक बार फिर से हम लोग चला देंगे। तो अब हम लोग यहाँ पे जो टैंगी फ्लेवर है, टोमेटो टैंगी फ्लेवर है, हम लोग इसे अब कट करेंगे इस सैसे को और इसमें ऐड कर देंगे। इस टेस्ट मेकर में सभी कुछ पहले से ही है, नमक है, आपको कोई भी मसाला अलग से आपको डालने की ज़रूरत नहीं है, इसमें नमक पहले से ही रहता है। फिर मैंने इसके बाद यहाँ पे लगभग आधा ग्लास से थोड़ा ज़्यादा पानी मैंने ऐड कर दिया है। और इसमें एक उबाल आने तक का हम लोग वेट करेंगे। तो देखिए ये हल्का हल्का उबाल आने लगा है। अब हम लोग एक बोल में Oats ले लेंगे। ये लगभग मैंने एक कप से थोड़ा ज़्यादा लिया है। इसमें हम लोग ऐड कर देंगे अब Oats, और पानी हम लोग को थोड़ा और ऐड करना रहेगा। लगभग पूरा एक गिलास पानी यहाँ पे मैंने लिया था, जिसमें आधे से थोड़ा ज़्यादा डाला है और थोड़ा बचा लिया था। तो अब थोड़ा मैं पानी फिर से ऐड करूँगी इसमें। ये बहुत ही इंस्टेंट रेसिपी होती है और बनकर जल्दी से तैयार हो जाती है ये। अब इसे हम लोग पाँच मिनट के लिए ढक देंगे ताकि जो Oats है वो अच्छे से पक जाए। तो पाँच मिनट हो गए हैं, देखते हैं Oats का क्या हाल है। अब ये थोड़ा गाढ़ा हो चुका है, इसकी थिकनेस थोड़ी बढ़ गई है और Oats भी पक चुका है अच्छे से। सब्जियां भी पक गई हैं और जो कलर है टेस्ट मेकर से बहुत ही अच्छा आया है। तो इसे हम लोग अब थोड़ा सा ठंडा करेंगे और पाँच मिनट बाद ठंडा होने के बाद हम लोग इसे अब एक बोल में सर्व करेंगे। तो देखिए Oats अब ठंडा हो चुका है, तो अब हम लोग अब इसे सर्व करेंगे। Oats हम लोग का बन के रेडी है। पहला जो टोमेटो टैंगी फ्लेवर है वो बनकर रेडी है और ये बहुत हेल्दी भी है क्योंकि मैंने इसमें काफ़ी वेजिटेबल्स ऐड की है, तो ये वैसे भी बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है।
बहुत ही यमी दिख रहा है खाने में और कलर बहुत ही अच्छा आया है। इसमें मैंने टोमेटो अलग से ऐड नहीं किया था क्योंकि फिर बहुत ही ज़्यादा फ्लेवर उसका आने लगता, क्योंकि वो टेस्ट मेकर भी टोमेटो के ही फ्लेवर का है। तो मैंने यहाँ पे रेडी कर दिया है। अब सेकंड फ्लेवर हम लोग बनाएंगे यहाँ पे होम स्टाइल टेस्ट मेकर से। तो यहाँ पे मैं बनाने जा रही हूँ पोहा, और उसके लिए हम लोग ने एक कढ़ाई रखी है जिसमें मैंने फिर से थ्री टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल डाला है। फिर मैं यहाँ तड़के के लिए ले रही हूँ करी का पत्ता, काली राई और हरी मिर्च। ये सभी चीज़ हम लोग ऑयल में डाल देंगे। जब ये थोड़ा सा लाल हो जाए और चटकने लगे राई, तो हम लोग ये वेजिटेबल फिर से ऐड करेंगे, जिसमें शिमला मिर्च तीनों तरह की कलरफुल, प्याज है, हरा मटर है और टमाटर है। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं प्याज इसमें डाल दूँगी। यहाँ पे मैंने सब एक गाजर, एक शिमला मिर्च, एक एक ऐसे मैंने लिया है, थोड़ा सा हरा मटर लिया है, स्वीट कॉर्न है। फिर यहाँ पे तब तक जब तक प्याज लाल हो रहा है, यहाँ पे हम लोग पोहे के लिए Oats रेडी कर लेंगे। यहाँ पे मैंने एक बोल में Oats निकाल लिया है, लगभग एक कप। और इस Oats में हम लोग थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, लगभग ये एकदम ड्राई ही रहे। और इस तरह से पानी हम लोग मिक्स कर देंगे। देखिए बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है। तो ये प्याज हम लोगों के लाल हो गए हैं। अब इसमें मैं डालूँगी मूंगफली के दाने जो रोस्ट किए हुए हैं पहले से ही। अब हम लोग इसमें अब ऐड करेंगे जो मैंने वेजिटेबल सब कट करके रखा था, शिमला मिर्च लाल, हरा शिमला मिर्च, टमाटर एक और हरा मटर, गाजर और येलो शिमला मिर्च, ये सभी चीज़ें मैंने ऐड कर दी हैं। इसे हम लोग थोड़ा सा सॉफ्ट करेंगे, हल्का सा पकाएंगे। तो देखिए ये अब बहुत ही अच्छा कलर इसका दिख रहा है वेजिटेबल का, और सॉफ्ट भी हो गई है ये सारी सब्जियां।
अब इस समय हम लोग ऐड करेंगे होम स्टाइल टेस्ट मेकर। यहाँ पे मैंने एक सैसे कट कर लिया है और इसमें ऐड कर देंगे हम लोग फ्लेवर के लिए। और एक कप Oats में एक सैसे बहुत ही सफिशिएंट है इतना। तो ये सब्जियों में मैंने ऐड कर दिया है सैसे जो है टेस्ट मेकर। और अब हम लोग जो रेडी किए थे Oats उसको डालेंगे। थोड़ा सा मैंने हल्दी भी यहाँ पे इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं। और नमक थोड़ा सा, नमक टेस्ट मेकर में पहले से ही है तो मैंने थोड़ा सा इसमें नमक इसमें ऐड कर दिया है। अब हम लोग इसमें ऐड करेंगे Oats. इसको एक बार हम लोग मिक्स कर लेंगे अच्छे से और फिर उसमें डाल देंगे कढ़ाई में। तो देखिए पानी हम लोगों को इतना ही रखना है, इससे ज़्यादा पानी रहेगा तो Oats जो है वो बहुत ही एकदम जो गीला गीला हो जाएगा, बहुत ही ज़्यादा ड्राई नहीं बनेगा, खिला खिला। तो मैंने ये Oats इसमें शामिल कर दिया है और देखिए ये बहुत ही अलग-अलग हो गया है और इसे हम लोगों को इस तरह से ढकना नहीं है, ऐसे ही खुले में ही बनाना है। इसको ढकेंगे तो हम लोग उसके मॉइस्चर से ये ख़राब हो जाएगा, तो खिला खिला नहीं बनेगा। यहाँ पे मैंने नींबू का रस भी इस्तेमाल किया था, दो चम्मच। अब इसे हम लोग ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो देखिए बहुत ही खिला खिला हुआ ये दिख रहा है, एक एक दाने जो Oats के हैं वो अलग-अलग हैं। बहुत ही परफेक्ट poha बनके रेडी हुआ है। अब इसे हम लोग सर्व करेंगे। ये बहुत ही हेल्दी रेसिपी है और बहुत ही इंस्टेंट रेसिपी है, झटपट बनकर तैयार हो जाती है।
ये कम से कम दो लोगों के लिए बनकर रेडी हुआ है poha. आप इसमें चाहें तो कुछ ड्राई जो नट्स होते हैं वो भी यूज़ कर सकते हैं, काजू, किशमिश, इस तरह से कुछ भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये poha हम लोगों का बनकर रेडी है और इसे अब हम लोग गार्निश करेंगे करी पत्ता, नींबू और हरी मिर्च से। तो दोस्तों, ये दोनों ही रेसिपी आपको कैसी लगी मेरे कमेंट सेक्शन में आकर अपना आंसर जो है आप बताएँ। और अगर आपको मेरी कुकिंग स्टाइल अच्छी लगती हो, मेरी रेसिपीज़ आपको पसंद आती हो तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना ना भूलें। और प्लस आप जो बेल आइकन है उस बटन को आप ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी न्यू आने वाली रेसिपी आप तक सबसे पहले पहुंचे। और इसी तरह से बने रहिए परिवार में, फ्रेंड्स में। आप मेरे ये जो वीडियो है ये शेयर करिए। देखने के लिए धन्यवाद।